जी बेटा पार्ट टू स्टार्ट हो गया है। जी क्या? अच्छा जी ये सही कर लें, डेप्रीसिएशन मेथड यहाँ पे एक स्टूडेंट ने बताया पार्ट टू स्टार्ट होने से पहले। अच्छा जी, अब चूँकि रीवैल्यूएशन इस साल में हुई नहीं इसलिए मैंने बचत कर ली टाइम की। Opening, addition, disposal, closing, opening, depreciation, disposal, closing, और बस आपका ये नोट हुआ मुकम्मल। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि जो ट्रायल में आपको फिगर नज़र आ रही हैं, क्या वो ओपनिंग फिगर्स हैं, क्लोजिंग हैं या कोई और तीसरी नस्ल की हैं? जी ट्रायल पोस्ट क्लोजिंग ट्रायल है, सारी फिगर्स इसमें क्लोजिंग पड़ी हैं और सारी एडजस्टमेंट्स भी हो चुकी हैं। ठीक है जी, तो अब क्लोजिंग फिगर्स हैं तो क्लोजिंग फिगर्स को उठाकर लिख लो जहां जहां जो जो फिगर गिवन है। ठीक है, तो आओ जी, जो यहाँ पर आपने सबसे बड़ा ये निशान लगाया था इन फिगर्स को उठा लो। 375 ये लैंड की क्लोजिंग कॉस्ट गिवन है। डेप्रीसिएशन तो लैंड की होती नहीं है, लेकिन ये वैसे ही कॉस्ट वाले, आ, वाला आइटम है। 375 क्लोजिंग लिख रहे हैं, मैं पहले लिख लूँ फिर आप लोग लिखते जाना। नेक्स्ट 27 फर्नीचर की कॉस्ट और 8 इसकी एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन। फर्नीचर की क्लोजिंग कॉस्ट 27 और 8 इसकी माइनस, अभी माइनस का साइन नहीं लगाना, अभी एंड पे लगा लेंगे जब बुक वैल्यू चाहिए होगी। नेक्स्ट, अ, 85 मशीन की कॉस्ट, 27 इसकी एक्यूमुलेटेड, 85 और 27। नेक्स्ट, अ, बिल्डिंग 150 और 26। मुझे पता है आपका दिल कर रहा है 150 ना लिखें, इसमें 20 पड़ा है, काट के सही कर लेंगे। और 26 टोटल एक ही बार में लिख दूंगा एंड पे, आप टोटल कॉलम भरते रहिएगा साथ साथ, नोट के अंदर आना चाहिए टोटल के कॉलम में सब कुछ। ओके, अच्छा जी, ये जनाब मैंने ट्रायल से कोई फिगर ट्रायल वाली छोड़नी नहीं है हमने, जब सब टिक हो जाएगा तब इसकी जान छोड़ेंगे। तो यहाँ पर तो एक मिनट ही लगा है, मैं तो कहता हूँ इसको भी उठा लो, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की कॉस्ट और इसकी एक्यूमुलेटेड। चलो नोट नंबर 2, सॉफ्टवेयर जी, ओपनिंग क्लोजिंग कितना जी, 10। ओपनिंग क्लोजिंग, इसमें तो कोई डिस्पोजल था ही नहीं, सवाल के अंदर डाटा नहीं था, मैंने इसलिए थोड़ा मैंने कहा यहाँ पे कोई और नोट बन जाएगा। जितने नोट मैक्सिमम आपके बोर्ड पे बन सके मेरी कोशिशें बन जाएं, बाकी फिर जो है वो या तो, आ, शीट उठा देंगे या फिर मैं वन नोट पे बना दूंगा जी। 2, अच्छा जी, अच्छा जी, अब ये सारी चीज़ें भी चली गई, कुछ बचा ही नहीं। अब मेरे ख्याल में इन दोनों को मुकम्मल कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। क्या ख्याल है? ये दोनों मुकम्मल हो जाएं तो बेहतर है। तो सबसे पहले इसकी बात ही कर लें जी। इस, इस सब नोट, इ-, इसका क्या करें जी? The first revaluation of freehold land was carried out in 2011 and resulted in surplus of 120। इसका क्या करें? इसको सिर्फ बताना है, ये डेट बतानी होती है लास्ट रिवैल्यूएशन की, ठीक है। तो लिखें यार, एक काम करें, थोड़ी सी ना मैं यहाँ पर अगर गुंजाइश बना देना मुझे, ये मेजरमेंट बेसिस वगैरह अगर आप मुझे थोड़ा सा माफ़ी दे दें, मैं ज़रा बिल्कुल तंग तंग करके लिख लूँ, तो मैं नीचे ही आपको ज़रा कॉन्टीन्यूटी में दिखा दूँ कि आपका सब नोट, आपका तो सब नोट आगे चल जाना है ना, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मेजरमेंट बेसिस, फिर डेप्रीसिएशन मेथड और लाइफ या रेट। इसके बाद आपने, मैं ये कॉन्टिन्यूटी में शो कर रहा हूँ ना आपको, नोट नंबर 1.1 में ये लिखना है जो मैं अब लिखवा रहा हूँ, ठीक है। नोट 1.1 लिखें, last revaluation was performed by was revalue, बल्कि यूं लिख लें, the revaluation of land was, यहीं, यहीं से उठाओ, the revaluation of land was carried out in 2011, बस अगली बात ना लिखें, रिजल्टेंट ये वो नजर आ रहा है, by an independent valuer mister D chartered civil engineer M S S S Islamabad. चल हैं, लिखा तो है मैंने जी। The land is revalued, the land is revalued in 2011 by, यहां से शुरू हो जाओ, by an independent valuer, by an independent valuer, अब आगे लिखो जल्दी से सब, by an independent valuer mister D chartered civil engineer of M S S S S S consultant P V T limited Islamabad. जल्दी करो सब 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 जल्दी लिखो, जल्दी लिखो, जल्दी करो। The land was revalued in 2011 by an independent valuer Mister D Chartered Civil Engineer of Messrs SSS Consultants Private Limited Islamabad. जल्दी करें। इंजीनियरिंग करते हैं रिवैल्यू और क्या ca करते हैं, हमें नहीं पता होता ये प्लांट का क्या हिसाब किताब है। ये रिवैल्यू और वैल्यू लगाता है, हम तो सिर्फ रिपोर्ट देखकर उसके ऊपर उसकी तसल्ली करते हैं कि है कोई बंदे का, है कोई कॉम्पिटेंट आदमी, तो उसकी रिपोर्ट को हम इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद मशहूर ज़माना note number 1.2, had there been no revaluation, अब देखो ये ना लैंड है, लैंड, ठीक है, ये क्या है? अच्छा, वर्किंग्स के लिए कौन सा सफ़ा आपको बताया हुआ है? चौथा। तो वर्किंग वाले सफ़े के ऊपर अब पहली वर्किंग आप करें, वर्किंग वन, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वर्किंग्स जी। क्या शॉर्टकट ही है, शॉर्टकट ही पड़ा हुआ है इसमें, ठीक है। ये 120 का सरप्लस है और ये लैंड है जो रिवैल्यूड अमाउंट पे पड़ा है। अब ये ज़िंदगी तो आसान है इसकी, और क्या इसके अंदर टेंशन हो, ठीक है। बहुत तो बहुत सिंपल सी एडजस्टमेंट है कि जी आपका इस वक्त लैंड नज़र आ रहा है। देखो एक होती है बुक वैल्यू, एक होती है रीवैल्यूएशन सरप्लस वगैरह, लाइन छोड़कर आप लिखा करते थे ना रीवैल्यूड अमाउंट, बोलो तो रीवैल्यूड अमाउंट कितनी नज़र आ रही है? 375। और सरप्लस आपको किताबों में कितना नज़र आ रहा है? तो बैलेंसिंग बुक वैल्यू आज निकालो, उलट चले हैं आप, कितना जी? हाँ 255। अब ये वर्किंग वन का रेफरेंस आपने देना है, ठीक है। लगे रहो लगे रहो, कसम से बस नहीं कर रहे। टी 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 जी 120। भाई ये 120 अरोज पता नहीं कब हुआ था, लेकिन आप उसको ना ही लिखें तो ठीक है, मतलब पता नहीं दो, कब 2011 में, लेकिन मसला कोई नहीं है, ये लैंड है, लैंड ने डेप्रिशिएट होना नहीं है, तो इस सरप्लस ने भी कहीं नहीं जाना अनलेस कि ये डिस्पोज हो जाए। तो बस सिंपल सी बात है, अगर ये रीवैल्यू ना, ना हुआ होता तो लैंड इस वक्त किस पे नज़र आ रहा होता? तो यहाँ पर आपने नोट नंबर 1.2, यहाँ पे तो अब जगह बची नहीं, चलो यहीं भी लिखता हूँ, 1.3 आगे ले जाता हूँ। तो note number 1.2, had there been no revaluation, यहाँ पे पूरा नहीं आ रहा और वैसे भी मुझे अभी इस नोट का थोड़ा सा हिस्सा आगे लेकर जाना है, तो मैं सब नोट यहाँ पर बना रहा हूँ आपके लिए। हैड देयर बीन, ये नोट नंबर, अब नोट है, वर्किंग अलग रखनी है, चौथे सफ़े पे आपको कहा हुआ है, ठीक है। Note number 1.2, had there been no revaluation, सारा ही वापस आ गया एफ आर वन है जी। Had there been no revaluation, land would have shown a book value of, land would have appeared कर दो, land would have appeared at a cost लिख दो, कॉस्ट ऑफ 255 मिलियन। हाँ कॉस्ट ही है, लैंड की कॉस्ट बुक वैल्यू एक ही बात होती है, 255 मिलियन, और इसके आगे वर्किंग नंबर 1 का रेफरेंस दे दो।
ओके, ये आपका सब नोट बन गया 1.2। अच्छा जी, अब यहाँ तक तो मामला वही चल रहा है जो एफ ए आर वन वाला था। आ, सरप्लस में कोई मूवमेंट है नहीं, इसलिए वो ना भी बनाए तो काम चलेगा। जो सरप्लस 120 वाला है वही पड़ा हुआ है, उसमें तो कोई चेंज है नहीं, ठीक है। लेकिन एक सब नोट ऐसा है जो कंपनीज एक्ट ने कहा हुआ है बनाएं, इसलिए एफ ए आर वन के अंदर आपने वो एज अ सब नोट नहीं बनाया पीपीई का। ये नई चीज़ है, क्योंकि एफ ए आर वन के अंदर हम आई ए एस 16 का डिस्क्लोजर बनाना सीख रहे थे। आई ए एस 16 के डिस्क्लोजर की कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। तीसरी चीज़ है, एक ये मेन चीज़ आ गई। फिर रीवैल्यूड एसेट के बारे में बताओ, कब हुआ रीवैल्यू, इंडिपेंडेंट बंदे ने किया, ये बताओ। दूसरी बात, अगर रीवैल्यू ना होता तो बुक वैल्यू क्या होती, ये बताओ। तीसरी बात, सरप्लस के अंदर कोई मूवमेंट है तो मैंने कहा उसको अवॉइड कर दो, अगर ज़बरदस्ती करो भी तो इसमें क्या बनेगा, ओपनिंग 120 और क्लोजिंग 120, इसलिए रहने दो। मूवमेंट सरप्लस दिखाने की मूवमेंट है ही नहीं, तो सरप्लस की मूवमेंट बनाने की जरूरत नहीं, बनाना चाहो तो बेशक बना लेना, ठीक है। लेकिन जो नई चीज़ आज आपको नज़र आएगी वो है detail of disposals, detail of disposals, ठीक है। ये एक नया सब नोट बनना है, लेकिन ये रीवैल्यूड एसेट से रिलेटेड नहीं है, इसलिए पहले मैं इस लैंड को फाइनल कर दूं। लैंड मेरे तरफ से फाइनल है, कोई एडिशन नहीं, कोई डिस्पोजल नहीं, तो रिवर्स वर्किंग करके बैलेंसिंग मैं यहाँ लिख रहा हूँ। ओपनिंग कितना आता है, 375, और इसकी तो कोई डेप्रीसिएशन वगैरह होती नहीं है। अब माइनस का साइन लगाओ, ये 375 आ गया। मेजरमेंट बेसिस कौन सी है जी इसकी, रीवैल्यूएशन मॉडल, और अगली दोनों चीज़ों की इसके ऊपर इसको कोई ज़रूरत होती नहीं है। ये मैंने क्या लिखा हुआ था जी यहाँ पर, मेजरमेंट बेसिस, ये क्या है जी, मेथड ऑफ डेप्रीसिएशन, और ये लाइफ या रेट। तो लैंड के ऊपर तो बस रीवैल्यूएशन मॉडल लिख दिया, आगे डेप्रीसिएशन वगैरह तो होती नहीं है। तो ये लैंड का नोट पूरा हो गया, इसकी कोई ज़रूरत, इसको लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, है ही कुछ नहीं, लो, ठीक है। अब डिस्पोजल किसका है भला, मशीन का है, बोलो, उसको एंड पे देखते हैं। पहले सबसे आसान मुझे फर्नीचर दिख रहा है, फर्नीचर का नोट पूरा करते हैं। बल्कि मैं तो कहता हूं फर्नीचर का नोट पूरा करना आपसे हो जाए अगर पहले तो। कैसे, ये पॉइंट पढ़ें, अगला पॉइंट तो मशीन का है ना, ठीक है। ये पॉइंट पढ़ें, पिछला पॉइंट इससे बिल्डिंग का है, उसको भी छोड़ दें। ये पॉइंट के साथ आपने स्ट्रेट लाइन मेथड वाली बात देख लेनी है और ten percent depreciation, ten percent depreciation है फर्नीचर एंड फिक्सचर्स के ऊपर, बस इतनी सी बात। यानी आपके सामने अब सिर्फ ये बात है, straight line method, ten percent depreciation rate है इसका, और ये एक पॉइंट है। इसको पढ़ते हुए ज़रा हिम्मत तो करें, ये डिस्क्लोजर पूरा कर दें मुझे, ये एक आध पचहत्तर डाटा उसने पूरा नहीं दिया हुआ। शाबाश, हिम्मत करें, कोई नहीं, खैर है, मैंने तो करवा ही देना है। क्या हुआ, नहीं समझ आ रही? नहीं बनेगा, हिम्मत करने पे सब कुछ हो जाएगा, मुकम्मल करना है इसको, पहला करके तो सारे ही होते चले जाएंगे इंशाल्लाह। ये वर्किंग तो आपके सफ़ा नंबर चार पे पड़ी है ना, इसको ज़रा इधर ले आए, नोट्स पहले हैं। इधर देखें जी, छोड़ें आप, आपको पता नहीं क्यों नहीं समझ आती, कॉलम में कोई चीज़ आ जाए तो जैसे ही लेजर में आती है आप अश अश कर उठते। Accountants, debit credit, you know, furniture and fittings लिखा हुआ है। मुझे ब्रॉड डाउन का नहीं पता, लेकिन कैरी डाउन कितना बताया उसने, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन। उसके बाद इस लाइन में क्या लिखता है, furniture and fixture worth eight million were purchase on first April fifteen. मतलब इस लेजर के अंदर यहां पर एडिशन कितना आना है, एट। कोई डिस्पोजल के बारे में कह रहा है इस सवाल के अंदर के कोई है इसका? नहीं है तो खुद से तो नहीं अज्यूम कर लेना। अब ब्रॉड डाउन लो एसेट, ये ऐसे नहीं बनाना, ये डायरेक्ट करना था, इतनी सी बात बता रहा था मैं। ये देखो ट्वेंटी सेवन फर्नीचर लिखा हुआ है क्लोजिंग में, सवाल में से सिर्फ आपने उठाकर लिखा यहां पर एट, कोई डिस्पोजल है नहीं। अब रूल क्या है, जब नीचे को आ रहे होते हैं तो आप ओपनिंग प्लस एट क्लोजिंग किया होगा, लेकिन जब रिवर्स वर्किंग कर रहे होते हैं तो प्लस वाले को माइनस करते हैं ना, तो ट्वेंटी सेवन माइनस एट ये उन्नीस आ गया ओपनिंग, ठीक है जी, नाइनटीन और ये एट, डिस्पोजल तो है कोई, एसेट का अकाउंट पूरा हो गया। ये अब आप पूरा, अब तो पूरा कर ही दो, अब तो पूरा कर ही दो, नहीं अब तो कर ही दो पूरा।
Two point one
जी बच्चों, अगर इधर ही भाई मैंने कहा इधर आओ, खुद से आ जाते हो यार, एक तो इधर ही छोड़ो इनको, जब तक बुलाऊं ना नहीं आना आपने, पता भी आओ। आठ क्लोजिंग है, अक्यूमुलेशन का क्लोजिंग है, पूरा चाहिए, ओपनिंग मिले तो पूरा होगा, लेकिन ये कोई एसेट का अकाउंट तो है नहीं कि एडिशन डिस्पोजल होगा तो बताएंगे, ये तो अक्यूमुलेटेड डेप्शन का अकाउंट है, लाजमी है इस साल में डेप्शन हुई होगी, उसकी entry depreciation expense closing trial है ना, सब कुछ हो चुका हुआ है, डेप्शन डेबिट अक्यूमुलेशन क्रेडिट हुई होगी तो क्लोजिंग तक मामला पहुंचा होगा। अब अगर मुझे डिस्पोजल तो है कोई नहीं, डिस्पोजल है कोई नहीं, अगर मुझे डेप्रीसिएशन एक्सपेंस इस साल का मिल जाए तो मैं ऐसे ही ओपनिंग निकाल सकता हूँ। तो चलो पहले डेप्रीसिएशन एक्सपेंस निकालते हैं। ये रिकॉर्डिंग के लिए नहीं, हमें रिकॉर्ड हुआ हुआ है, ये रिकॉर्डिंग के लिए नहीं निकाल रहे, ये मुसीबत नोट पूरा करना है। तो नोट I S सोलह ने कहा था रिकंसिलिएशन बनाओ, ओपनिंग से क्लोजिंग तक आओ, जिसमें आप दरमियान में ये चीज़ें दिखाओ। तो नोट बना रहे हैं यार, क्या करें माशाल्लाह। तो ऑन ओपनिंग डिस्पोजल है नहीं, इसलिए लिखने की ज़रूरत नहीं है, स्ट्रेट लाइन मेथड है। अब ओपनिंग कितना है और दस percent one point nine, on addition eight into ten percent into nine by O three by twelve, very good, शाबाश। ये तो तीस जून वाला साल है ना, ठीक है भाई, ये तो ऐसे ही है फजूल काम, अगर ये लिखना हो तो टाइम ज़ाया करने वाली बात है, ठीक है। तो, तो बहरहाल जी वन पॉइंट नाइन और ये पॉइंट, तो टोटल क्या हो गया? अब अगर टू पॉइंट वन डेप्रीसिएशन एक्सपेंस है तो ये यहाँ पर आकर लिख दो भाई, ये टू पॉइंट वन के साथ आपने यहाँ पर छोटा सा रेफर करना है वर्किंग टू। जैसे यहाँ पर आपने वो जो लिखा था वो लास्ट रिवैल्यूएशन वाज परफॉर्म ऊपर लिखा हुआ है ना, उसके साथ मैंने क्या लिखा है यहाँ पे वर्किंग वन रेफर किया है ना, तो इसके साथ वर्किंग टू छोटा सा रेफर कर दें। इसको यूं लिखे ना, यूं नहीं खुद ही कैसे, ये टू पॉइंट वन कहाँ से आया, कहीं लिखा हुआ सवाल में? कैलकुलेटर तो नहीं लगा के आएंगे पर्चे में साथ अटैच कर, और वो भी बंद होना है, वो कैसे ढूंढेगा बताएं। कोई भी फिगर खुद निकाले ना तो वो आपने कैसे निकली है, ठीक है। लो जी, अब ये एट, ये रिवर्स वर्किंग करनी है तो यहाँ पर भी ओपनिंग बैलेंसिंग निकाल लो जी फाइव पॉइंट नाइन। लो जी, नोट पूरा होता जा रहा है जी।
एक एक फिगर को पकड़ने जैसे अगर हम स्टार्ट करें तो फिगर पुट करते जाएंगे।
नहीं, आप जैसे मर्जी करें, मैं तो सिखा रहा हूँ, ठीक है ना। एक एक फिगर चलें, बम, बिल्डिंग पूरी करें। एम से मशीन होना था, बी से बिल्डिंग, तो फैसला क्या हुआ, आप पहले बिल्डिंग, अब बिल्डिंग के लिए, बिल्डिंग के लिए जाग रहे हैं, ये पॉइंट पढ़ें। और बिल्डिंग जो है वो, बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन कितनी है जी, पाँच परसेंट, तो ये पॉइंट पढ़ लें। ऊपर लैंड वाला पॉइंट पढ़ लिया, ये बिल्डिंग वाला पॉइंट पढ़ें, और पाँच परसेंट डेप्रिसिएशन है बिल्डिंग की, बस। इससे अगला वाला पॉइंट तो वैसे ही आपको पता है मखाइन का है, तो मखाइन तो नहीं है फिलहाल आपके सामने। जल्दी करें, सवाल पूरा होगा तो छुट्टी होगी, जल्दी कर लें, चाहे पाँच बज जाए। पंद्रह मिनट का सवाल है तुम्हारे, अब सवा चार किसके,
मैंने तो नहीं कहा।
हाँ पंद्रह मिनट बाद इसने, हाँ इस तुम्हारी बात ही कर रहे, तुमने निकलना है पंद्रह मिनट बाद क्लास से, तुम्हारा टाइम हो गया है। हम सब मिलके दुआ भी करेंगे इज्तिमाई, पंद्रह मिनट बाद निकलने तो दो इसको, जाने का टाइम तो होने दो। हो सकता है अल्लाह पाक, अल्लाह के हा-, अल्लाह के हाथ में अल्लाह बचा लें, कहता है चावल खिलाएं, मरने वाला है वो। हाँ जी, ये पॉइंट मैंने पहले ही पढ़ा दिया था। कंस्ट्रक्शन शुरू हुई है हमारे साल के एंड होने से पहले, कंस्ट्रक्शन शुरू हुई है, ये हमारा साल है तीस जून दो हज़ार, कंस्ट्रक्शन यहाँ शुरू हुई है और काम ख़त्म होना है यहाँ पर, ईयर एंड के ऊपर ये वर्क इन प्रोग्रेस है। ये बिल्डिंग में एसेट पीपीई में ऐड नहीं हो सकता, लेकिन cost incur during the year जो कि बीस मिलियन थी वाज कैपिटलाइज्ड। अब इसका हल पता है क्या है? बड़ा आसान हल है। इसको, इसको काट दो यहाँ से, इसको काट के एक सौ तीस कर दो और यहाँ पर अलग से जाकर लिख दो कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। सवाल के अंदर गिवन है ना ट्वेंटी, ये इधर लिख दो, वो मैंने काट के सीधा कर दिया। काट के नहीं सीधा करना तो वैसे ये बिल्कुल सही, पर्चे के अंदर ये बिल्कुल सही है, मैं तो मिटा के भी कर सकता हूँ एक सौ तीस, लेकिन मैंने वो तरीका बताया जो पर्चे में आपने लगाना है। इसको काट के एक सौ तीस करो, बीस उधर लिख लो। ये एडिशन में कैसे है, कैपिटलाइज हो गया, सही हुआ है, कैपिटलाइज किया है तो सही किया है या गलत किया है? क्या capital work in progress asset में ऐड कर दें? वो अगले साल पढ़ो ना, पढ़ा नहीं ना एडजस्टमेंट को तुमने, कब पूरा हो रहा है ये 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 कॉन्ट्रैक्ट हमारा, ये हमारा प्रोजेक्ट तीस सितंबर, अभी हम तीस जून पंद्रह पे खड़े हैं, तो ये कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस है, बैलेंस शीट में नज़र तो आएगा लेकिन ऐसे पीपीई में नहीं जा सकता। अब उसने गलती से क्या किया, ड्यूरिंग the year को कैपिटलाइज कर दिया, तो क्या करूं यहाँ पे प्रेजेंट करूं कि उसने एडिशन ट्वेंटी का किया है, गलती है, गलती है, तो डेप्रिशिएट तो वो तो अगली बात है ना, मैंने सिर्फ क्लोजिंग को सही कर दिया। ओके, अब अगले, अ-, अगली बात यही आनी थी, यही, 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 ये भाई, ये भाई, इसको देखो, ये, ये, ये कह रहा है डेप्रिसिएशन, क्यों नहीं होगी? क्योंकि कैपिटलाइज किस दिन हुआ है? शुक्र है तीस जून को कैपिटलाइज हुआ, वरना तो डेप्रिसिएशन वाला रोला भी पड़ जाना था। ठीक है, चलो जी ये भी सही हो गया, बीस भी निकल गया, अब रह क्या गया? अरे डेप्रिसिएशन, देखो बैलेंसिंग कितना आना है, और तो इस साल के अंदर कोई बिल्डिंग में एडिशन नहीं, कोई डिस्पोजल नहीं। चलो मैं वर्किंग कर देता हूं, वैसे तो आपको नजर आ रहा है फाइव परसेंट ले लेना था आपने, लेकिन चलो कोई ना कोई ना, अभी तो हाथ सीधा होना शुरू हुआ है जी। क्या है ये? बिल्डिंग ऑन ओपनिंग, कितना ओपनिंग? वन थर्टी इंटू फाइव लेना, फाइव
सिक्स पॉइंट फाइव।
सिक्स पॉइंट फाइव, बस कोई एडिशन नहीं, कोई डिस्पोजल नहीं। तो ये बिल्डिंग सिक्स पॉइंट फाइव ले जी, नाइनटीन पॉइंट फाइव। ठीक है जी, वर्किंग टू का रेफरेंस यहाँ पे चल रहा है। वर्किंग अलग थलग होती है, नोट का हिस्सा नहीं, या तो क्लियरली रेफर करें इसे नोट के नीचे आपने पॉइंट स्टार लगा के या कुछ इस तरह से करके, या अलग सफ़े भी रखें तो बेहतर है। वर्किंग्स जो हैं वो नोट्स का पार्ट नहीं होती है ना, अलग होती हैं। ठीक है, इसीलिए मैंने चौथे सफ़े पे आपको वर्किंग शुरू करवाई हैं। अभी चल आपका दूसरा सफ़र आए, तीसरे सफ़े के नोट्स अभी रहते हैं जो पाँच बजे तक कहीं जाके बनेंगे जी। चलो यार अब बस बहुत हो गई, अब मशीन तो आप कर ही डालो, मशीन का नोट पूरा करो, मशीन को पूरा कर दो। और एक मिनट एक मिनट, फर्नीचर पूरा हो गया, अब इसके ऊपर माइनस लगाकर उन्नीस लिख लो, ये पूरा हो गया। अब छब्बीस पे माइनस लगाओ, इसलिए बाद में माइनस लगा रहे हैं क्योंकि ये बाद में आपको कंफ्यूज ना ना करे, जब बैलेंसिंग निकल आता है तो फिर आप बुक वैल्यू निकाल लेते हैं। कितना? वन जीरो। चलो इसको कंप्लीट करो, देखो अब इस पे माइनस नहीं लगाया अभी मैंने। स्पीड ज्यादा है, स्पीड सवाल कराने, स्पीड तेज करूं यार, ऑलरेडी बहुत तेज स्पीड में काम हो रहा है, खुदा का खौफ करो। अच्छा जी सुने सुने सुने, यहां पर, अ, मशीन में क्या हो रहा है मसला? मशीन में तो डिस्पोजल है। चलो आ जाओ फिर। A machine was sold on फरवरी अट्ठाईस दो हज़ार पंद्रह, हमारे साल में, N J and to, to N J enterprises at a price of तेरह, ये तो सेल प्रोसीड्स हैं, at the time of disposal cost and W D V of machine was पंद्रह एंड दस। मुझे कॉस्ट चाहिए होती है और अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन चाहिए होती है। बुक वैल्यू गिवन है तो कर लेंगे उससे, लेकिन फिलहाल तो कॉस्ट निकालो। कितनी कॉस्ट? ये पंद्रह पूरी कॉस्ट एसेट अकाउंट में से क्रेडिट हो गई, लेकिन यहां से क्या क्रेडिट होना है, यहां से क्या डेबिट होना है? अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन। अब मुझे सवाल के अंदर क्या गिवन है?
तो यहाँ पर मैंने एक, अ, जगह थोड़ी सी छोड़ दें, वर्किंग नंबर थ्री कर देता हूँ, या आप वैसे स्टार लगा के भी, स्टार ही लगा दें यहाँ पर यार, छोटा सा। ये यहाँ पर हमने, हमें क्या चाहिए, यहाँ पर क्या चाहिए, हमें क्या चाहिए, अक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा स्टार लगा देता हूँ, ये मैं यहाँ पे कर रहा हूँ जी माजरत के साथ, ठीक है जी। जी कॉस्ट कितनी है पंद्रह, और बुक वैल्यू कितनी है दस, तो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितनी है। अब बेटा ये पांच भी तो सवाल में नहीं ना गिवन था, बताना है कहाँ से आया है, ठीक है, आपने बताना है ये। लें जी, ये क्या आ गया जी, कोई एडिशन वडिशन, तो ये तो ओपनिंग आ जाएगा। कितना, देखो ना, हंड्रेड में से पंद्रह माइनस करके पचासी पे आए थे, रिवर्स करेंगे तो भाई सत्तर पे पहुंच गए थे। अब डेप्रीसिएशन निकल तो क्या ही बात है, तो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस निकल सकता है, वेरी सिंपल। कोई लेजर बनाने की जरूरत है या समझ आ रही है? ओपनिंग कितना है सौ, डिस्पोजल पंद्रह, और क्लोजिंग तो हमने लेना नहीं होता डेप्रिसिएशन एक्सपेंस के अंदर। तो अब डेप्रिसिएशन किसकी आ गई जी, मशीन की। ऑन ओपनिंग हंड्रेड का दस परसेंट, टेन आ गया। आ, नहीं, opening on opening excluding disposal किया करते थे, याद है? तो ओपनिंग कितना है जी, हंड्रेड माइनस डिस्पोजल की कॉस्ट, ये जो बचा इस पर टेन परसेंट, एट पॉइंट फाइव। उसके बाद कोई एडिशन है, डिस्पोजल है, बिल्कुल है। डिस्पोजल, अ, पंद्रह की कॉस्ट है, टेन परसेंट है, किस दिन बिका, फरवरी को, तो मार्च अप्रैल मई जून, अ, ये चार महीने नहीं है। अट्ठाईस फरवरी को बिका है ना, बिल्कुल फरवरी के आखिर में, तो कितने महीने डेप्रिशिएट होगा, आठ महीने, एट बटा बारह जी, वन एग्जैक्ट वन। लो जी टोटल नाइन पॉइंट फाइव जी, नाइनटीन पॉइंट फाइव फाइव जी, टू वर्किंग टू का रेफरेंस दे दो इसको भी। अच्छा जी, अब ओपनिंग भी बता दो, twenty seven plus five minus nine point five, twenty two point five. अब इसमें से सत्ताईस, पचासी में सतासी, सत्ताईस माइनस करो, हाँ फिफ्टी एट। अब एक डिस्क्लोजर आगे बढ़ा और वो डिस्क्लोजर है एस, अ, ये कंपनीज एक्ट का रिक्वायर्ड डिस्क्लोजर कि जो डिस्पोजल हो ना ड्यूरिंग द ईयर, उसके बारे में यूज़र को चंद बातें बताओ।
हमने कहा जी क्या बताएं, उन्होंने कहा कितनी कॉस्ट थी, कितनी अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, या बुक वैल्यू कह दें कितनी बुक वैल्यू है, उसके बाद कितने का बिका, कितना गेन लॉस आया, ये सब कुछ तो आपको मिल जाता है डिस्पोजल के अकाउंट से आपकी अकाउंटिंग में, ठीक है ना। कॉस्ट कितनी थी जिसको बिका पंद्रह, बुक वैल्यू दस, गेन, अच्छा सेल प्रोसीड्स, सेल सवाल में गिवन है कितने का बिका, ठीक है, और गेन या लॉस निकल आएगा उससे। ये तो आपकी अकाउंटिंग है। एडिशनल दो तीन बातें और भी कहता है, बताओ किसको बेचा, पर्टिकुलर्स ऑफ बायर, नाम लिखा हुआ है सवाल में, एन जे एंटरप्राइजेज, इसीलिए आज लिख कर दिया है। डिटेल ऑफ डिस्पोजल का नोट बनेगा, उसमें ये लिखना है। Mode of, mode of disposal क्या है, आपने ओ एल एक्स पे लगा के बेचा या आपने थ्रू निगोशिएशन बेचा, या आपकी कंपनी पॉलिसी है कि आप हर पाँच महीने पाँच साल के बाद जो कम, जो कार जिस मैनेजर के पास उसी पास होती है उसी को उसी को बेच देते हैं। ये डिफरेंट मोड्स हो सकते हैं ना, किस वजह से, वजह क्या है ये बताओ। तो ये नोट मैंने आपको सुबह पढ़ा देना था, लेकिन आप लोग नस गए। तो जहाँ पर आपके नोट्स शुरू होते हैं ना जी, इधर देखें ना, पीपीई का जो नोट है वो नोट नंबर टेन है। अब नोट नंबर टेन में जाते हैं तो वो पुराने वाला नोट जो आप हमेशा से देखते आए वो तो है ही, ये देखें नोट नंबर टेन, यही हमने अभी बनाया है, ग्रॉस कैरिंग अमाउंट अक्यूमुलेटेड ठीक है। उसके बाद ये टेन पॉइंट वन जो है ये मैं इंशाल्लाह आपको अब सुबह पढ़ाऊंगा, या अगर अभी टेन एंड पे कुछ बचा टाइम, कुछ गुंजाइश आपकी, तो ये कुछ डिटेल्स बतानी होती है कहाँ कहाँ आपके मूवेबल प्लांट वगैरह लगे हुए हैं। ये वो नोट है जिसके बारे में कंपनीज एक्ट कहता है कि बताओ क्या क्या बताओ, cost, book value, sale proceed, gain loss, ये चारों तो आपके अकाउंटिंग वाले ही हो गए, ये चारों आपको मिल जाते हैं सवाल से। Mode of disposal, particular of buyer, और अगर कोई उससे रिलेशनशिप है तो वो भी बता दो। ये तीन बातें एडिशनल आ गई, ठीक है। अब ये जो हमने जो जहां से नोट उठाया है उन लोगों ने, इसके पीछे एक रूल भी है, अभी कंपनीज एक्ट से कल पढ़ाना है आपको ये, ठीक है ना, कि कितनी बुक वैल्यू से ज़्यादा का एसेट हो तो उसके डिस्पोजल की डिटेल देनी है, उससे कम वाले को माफ़ भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल वो नहीं पढ़ा रहा, फिलहाल सिर्फ सिखा रहा हूँ नोट कैसा बनता है। तो चार चीज़ें अकाउंटिंग वाली आ गई, तीन एडिशनल आई हैं, याद रखना है। किसको बेचा, क्या मोड था, और क्या आपने उसको जो है वो आ, मतलब आ, किस तरह से टेंडर किया। अखबार में टेंडर आते हैं ना कि आप आके बिड करें, टेंडर के थ्रू बेचा, निगोशिएशन के थ्रू बेचा, या आपने ओ एल एक्स पे लगा के बेचा, कैसे बेचा, मोड बताओ, ठीक है। किसको बेचा उसका नाम बताओ, उससे रिलेशन है कोई, नहीं जी कोई नहीं है, या है बताओ, थर्ड पार्टी, कोई रिलेशन नहीं है, थर्ड पार्टी।
ठीक है। तो ये इन्होंने देखो प्लांट एंड मशीनरीज बेची हुई हैं, वो होए होए होए, एक दो तीन चार, पता नहीं कौन सा प्लांट वन प्लांट टू, नहीं बस बस आपने बताना है जो प्लांट मशीनरी बेचा है, किसको बेचा है जी? Iqbal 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 Iqbal, negotiation negotiation negotiation, कोई एक प्लांट होगा ना, प्लांट मशीनरी, वो कोई आया होगा, ये इकबाल कबाड़िया होगा, आके सारा उठा के ले गया होगा, मिसाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो वो थर्ड पार्टी है, उसका नाम लिखा हुआ है। व्हीकल्स, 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 ये कोई, कोई बाहर का हमारा एम्प्लॉई होगा, ये हुमायूं, अजहर अली, हाँ जी, शफन, ठीक है, शहजाद, अजीम, राणा साहब, इनको हमने व्हीकल्स दिए हैं। क्यों? ये कंपनी पॉलिसी है। और ये कौन है? एम्प्लॉई है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से नोट बनता है। अब हमारे सवाल में भी ये नोट बनेगा। मेरे पास जगह ख़त्म हो गई थी तो मैंने यहाँ पर जगह रखी थी, ठीक है। लो जी, ये नोट बना लो। तो detail of disposal, detail of, बल्कि यूँ लिख दें, detail of PPE sold during the year, sold during the year.
दो हज़ार आठ वाले बच्चे तो शहीद हो।
जी बेटा,
दो हज़ार आठ वाले बच्चे तो शहीद हो।
नहीं बेटा, आप इससे बहुत आगे जाएंगे, अभी तो आपको पता ही नहीं आपके टाइम में क्या आ रहा है। ये तो बहुत आसान है। और ये पक्का ठक्का नोट है। आज से तीन चार टाइम पहले तक ना मैं ये बच्चों को एफ आई आर वन में ही करा देता था ये वाला नोट। फिर मैंने कहा यार कंपनीज एक्ट ऐसी एहतियातन कराता है बंदा, छोड़ो ऐसे बच्चे बोझ पड़ता है, छोड़ दिए। इतना सिंपल सा नोट है, ठीक है। अच्छा जी, तो एक मशीन आपने बेची है जी, मशीन ही है ना, मशीन, इसकी कॉस्ट कितनी है? पंद्रह, इसकी बुक वैल्यू दस, इसकी सेल प्रोसीड्स पूरा लिखना है जी, सेल प्रोसीड्स और पूरा पूरा सेल प्रोसीड्स, सेल प्रोसीड्स कितनी जी? तेरह। तो दस बुक वैल्यू लिख दी ना, उसके आगे तेरह लिखा, अब सीधा नज़र आ रहा है कि गेन है इसका, कितना गेन? तीन का। अब ये तो हो गई हमारी अकाउंटिंग, आगे तीन एडिशनल चीज़ें हैं। किसको बेचा है? मोड क्या है? मोड, मोड नहीं गिवन, ठीक है, छोड़ दो। Particular of buyer, particulars of, particulars of buyer, क्या था जी नाम उसका? एन जे एंटरप्राइजेस। और, आ, रिलेशनशिप कोई है जी? सवाल में तो कोई बात नहीं की हुई, तो आपको भी खुद से कोई रिलेशन बताने की ज़रूरत नहीं है, खुद से नहीं अज्यूम कर लेना सर होगा। थर्ड पार्टी लग रहा है, थर्ड पार्टी लिख लें, क्योंकि थर्ड पार्टी ही लिखना बेहतर है वैसे, आई, I think, ठीक है ना, क्योंकि हमारी कंपनी का नाम क्या है, वैसे वो चुप है, हो सकता है, हो सकता है ये क्या नाम है, बी एस जेड की ये कोई एन जे एंटरप्राइज जो है ये कोई एसोसिएट हो, लेकिन फ़िलहाल नहीं है, मोड भी गिवन नहीं है, तो मैंने इसलिए ये खाली छोड़ना था मुनासिब समझा कि मुझे नहीं पता, तो खुद से नहीं लिखते, लेकिन नोट पूरा कर दिया। लें जी, पीपीई का नोट पूरा है, लेकिन अभी फेस पर कुछ लेके जाना है, वो नहीं लेकर गए। इसका टोटल डबल फाइव सिक्स। लो जी, प्रॉपर बड़े आप बहुत बड़े हो गए एकदम से आप। यहाँ पे आपने लिखा डबल फाइव, ऐसे बनती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ये डबल फाइव सिक्स यहाँ से रेफर होगा, यहाँ पर सारी डिटेल्स हैं। ये नोट कुछ इस तरह से पूरा हो रहा है जी, इधर देखें, ये अगर आप पिक्चर लेना चाहें तो ऐसे लेंगे, ऐसे। ये नोट यूँ शुरू हो रहा है, ये चला नोट वन, वन पॉइंट वन, अगर लैंड रीवैल्यू आखिरी बार रीवैल्यू हुआ दो हज़ार ग्यारह में, इंडिपेंडेंट बंदे ने किया। वन पॉइंट टू, अगर रीवैल्यूएशन ना होती तो बुक वैल्यू इतनी होती। वन पॉइंट थ्री, अगर मूवमेंट होती तो मैं सरप्लस की मूवमेंट भी दिखा देता, ठीक है। और ये अगला क्या है, ये अब कंपनीज एक्ट की तरफ से आया, पिछला सारा I S sixteen का नोट चल रहा था, अब ये कंपनी बैलेंस शीट की जब नोट चलेंगे ना तो उसके अंदर ये आएगा। जैसे पी एन एल के पांच नोट्स थे ना, बैलेंस शीट के बेतहाशा नोट्स हैं, उनके अंदर कंपनीज एक्ट ने जो कहे हैं ये भी एक नोट है, ठीक है। चलें आगे, पार्ट बी भाईजान कब से स्टार्टेड है, कोशिश करो पंद्रह मिनट में सवाल हो जाए ख़त्म। अच्छा जी लें जी, हो जाएगा इंशाल्लाह, कुछ भी नहीं बचा इसमें। एक जो मुश्किल नोट इस वक्त रह गया ना वो ये है, वो है प्रोविजन, इसका बैड एंड डाउटफुल डेट का नोट, ठीक है। चलो जी अगली एडजस्टमेंट क्या है पढ़ें ज़रा, ये उसी की है, वो बाद में करते हैं, ये अब एंड पे बनाते हैं, ये अब एंड पे बनाते हैं, ठीक है। All advances given to supplier are, ये एडजस्टमेंट पढ़ो ज़रा और इसका कुछ कर दो। एडवांसेस टू सप्लायर ऊपर पढ़ के आए थे ना, ये सोलह की बात कर रहा है, इसके बारे में कुछ कह रहा है, पढ़ो भाई। बहुत अच्छा ज़बरदस्त, जिसने बोला करंट में डाल दें। तीस जून दो हज़ार पंद्रह हमारा साल है, सोलह मिलियन हमारे पास हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर क्या आ रहा है, एडवांस। इसके बारे में कहता है all advances are considered good. चलो ये तो डिस्क्लोजर के अंदर लिख देंगे, यानी जहाँ लिखेंगे ना एडवांसेस उसके आगे लिख देंगे गुड, ये भी लिखना होता है, सिक्योर्ड या गुड, ठीक है ना, डाउटफुल नहीं है, गुड है। All advances are good and include an amount of four million paid for goods which will be supplied in December सोलह, यानी पहले तीस जून सोलह आएगा और उसके बाद अगला साल चल रहा होगा तो यहाँ पे जाके इसमें से चार रुपए की चीज़ें, चार रुपए के एडवांस के अगेंस्ट चीज़ें डेढ़ साल के बाद आनी है। तो इसका मतलब ये एडवांस एक एसेट तो है लेकिन ये नॉन करंट एसेट है। ये क्या है? अच्छा, अब ये सारे के सारे जो थे ये हमने एक सफ में खड़े करने थे, ऐसे ही है। और बोलो, मैं तो कहता हूँ ये सारी चीज़ें लिख लें और उसके बाद फिर बस डेटर वाला पॉइंट जो है उसको एंड पे करते हैं, ठीक है। शुरू हो जाओ, सारा ट्रायल उठाकर फेंको। Cash and bank current account, cash and bank saving account, सारा ट्रायल उठा के फेंको, पहुंचा है कुछ जहां पे पहुंचाना है। इसके लिए नोट नंबर, अम, यहाँ पे फाइव कर लो, थ्री को फिर वहीं बना लेंगे जी। Note five, cash and bank balances, notes चल रहे हैं ना, कोई नोट फाइव लिख दो, बाद में थ्री लिख देना, खैर है चलेगा, हाँ हाँ कोई बात नहीं जी। ओके जी, कैश एंड बैंक बैलेंसेस में cash at current account, cash at bank current account कितना जी, सेवन, और फिर cash at bank savings account कितना जी, टोटल ट्वेंटी नाइन, ठीक है जी। उसके बाद इसके रिलेटेड पॉइंट, चलो वो भी पढ़ते हैं, पढ़ लो साथ ही पढ़ लो, फिर मैं वापस आता हूँ एडवांस वाले पे। ये देखो जी क्या लिखा हुआ है, cash at bank in savings account carry interest और मार्कअप रेंजिंग फ्रॉम थ्री टू, लो जी ये डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट है, कोई भी नहीं, कोई भी नहीं मसला इसके अंदर, बस गिवन है एवरेज रेट, ये, ये स्टैंडर्ड रिक्वायर करते हैं, ठीक है। तो आप इसको एज इट इज़ लिख दो यहाँ पर, यहाँ पर लिखोगे नोट नंबर फाइव पॉइंट वन और एज इट इज़ उठाकर उसकी नकल कर दो जी। क्या लिखा हुआ है, कैश एट बैंक, इसके साथ लिखोगे ना, इसके साथ एन फाइव पॉइंट वन जी, cash at bank in savings account carry markup ranging from three percent to seven percent per annum. लो जी डिस्क्लोजर मुकम्मल, आखिरी पॉइंट भी टिक कर लें, बैंक भी टिक हो गया। अब कभी आपके सवाल में ऐसी लाइन लिखी हुई होगी तो आप भी लिख देंगे। अब थकना नहीं है, अब तो एंड है सवाल को, बस पंद्रह मिनट हिम्मत करनी है जी। उसके बाद अब बाकी क्या चीज़ें रह गई जी, ये है अकाउंट्स रिसीवेबल और प्रोविजन, इन दोनों को ज़रा पेंडिंग रखो, इसका नोट बड़ा स्पेशल है, उस पर दस मिनट लगने हैं, उसके अलावा बाकी सवाल हमारा ख़त्म है, ठीक है। नेक्स्ट, ओहो सॉरी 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 सॉरी, ये अच्छा नेक्स्ट क्या है जी, स्टॉक इन ट्रेड, अकेला अकेला है, कोई मसला नहीं है। कितनी अमाउंट है जी, कितनी, नाइन्टी, लिख लो यहाँ पर।
कैश का टोटल ले आएंगे ना, ले आते हैं, बारी तो आए। नेक्स्ट इधर देखो, नेक्स्ट ये दोनों चले गए। अब ये advances to supplier, advances to staff, short term deposits, prepayments, इनके लिए नोट किया। मेरे पास उधर जगह कोई नहीं है तो मैं यहां पर नोट नंबर फोर बना रहा हूं। ठीक है जी, नोट फोर का नाम क्या रखा था जी हमने? Advances, deposits, prepayments and other receivables. चार नंबर ही है इसका जी। क्या क्या चीज इसमें डालनी है आपने? एडवांस टू सप्लायर, लेकिन इसमें एडजस्टमेंट है इसलिए रुक जाओ। नेक्स्ट है एडवांस टू स्टाफ, नेक्स्ट है शॉर्ट टर्म डिपॉजिट्स, नेक्स्ट क्या है जी? प्री पेमेंट्स। अब जो सोलह है ना, सोलह के बारे में सवाल ने क्या बताया, ये एडजस्टमेंट भी उड़ा दो पकड़ के। क्या कहता है? All advances to supplier are considered good, लेकिन सोलह में शामिल क्या है? And include an amount of four million जिसके अगेंस्ट गुड्स आनी है डेढ़ साल बाद। अब नॉन करंट एसेट्स में आकर आप लिखोगे एडवांसेस टू सप्लायर, ठीक है, यहां पे क्या लिख दोगे? फोर। और यहां पर जो आपने एडवांसेस टू सप्लायर लिखा हुआ है उसके आगे ब्रैकेट में लिखोगे सोलह माइनस चार बारह। ठीक है, ये प्रेजेंटेशन होगी, एडजस्टमेंट भी खत्म। सोलह भी उठ गया, बाकी चीजें भी अब उठाओ। सोलह के बाद क्या है जी? एडवांस टू स्टाफ छः, next short term deposit eleven, prepayments four, जी थर्टी सेवन, थर्टी थ्री। बात समझ आई? सोलह ट्रायल में गिवन था एडवांसेस, उसने कहा इसमें से चार डेढ़ साल बाद इसके अगेंस्ट गुड्स आनी है। हमने कहा ये तो नॉन करंट है, तो हमने सोलह में से चार निकाल दिया, ये बारह शॉर्ट टर्म डिपॉजिट्स के अंदर ही रहने दिया या एडवांसेस डिपॉजिट्स में, और चार को उठाकर ले गए ये नॉन करंट। ठीक है, ठीक है, टोटल हो गया नीचे, इसमें एक मिनट में लिख सकते हैं, अभी एंड पे लिख लेते हैं। लो जी, ये सारी चीजें गई, this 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 this. Next क्या है जी? सेल्स टैक्स रिसीवेबल, ये तो फेस पे ही आता था, कितना? बारह।
मैंने कहा पहले सवाल ख़त्म कर लें ताकि आपको हौसला हो, बस डेटर्स रह गए, उसको छुट्टी है, ठीक है ना? नहीं, उस पर कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद जी ये सब कुछ तो ऑलरेडी हो चुका, एकदम से जंप लगा। डेफर टैक्सेशन में डेफर टैक्स लायबिलिटी है चालीस, डेफर टैक्स लायबिलिटी चालीस। सिर्फ ट्रायल पोस्ट कर रहा हूँ, मैंने कहा इतना आसान है, ये मुफ्त के नंबर थे, लोग मारे गए होंगे, लोगों को मुफ्त के नंबर मिले होंगे इस अटैम्प्ट में। ये डेफर टैक्स लायबिलिटी लिखने के भी नंबर है, मैंने मुश्किल काम पहले करा दिए, ठीक है, तो बस पोस्टिंग है। नेक्स्ट, शॉर्ट टर्म लोन भी फेस पर सीधा, लेकिन ये दोनों का नोट बनेगा, ऐसे ही है। तो शॉर्ट टर्म लोन कितना है जी? एटी फाइव। नोट सिक्स किसके लिए बनाएंगे? ट्रेड एंड अदर पेबल्स। ये तरतीब भी उल्टी हो गई है वैसे तो, चलो जान दो फिर। Trade and other payables open कर लें, सिक्स कर लो। तो फिर आपने उधर क्यों नहीं चेंज कराया उस वक्त, पहले से लिखा नहीं हुआ था? चलो नंबर आगे पीछे कर लो, खैर है, अपनी तरतीब पे रखो आप, आप अपनी तरतीब पे रखो नंबर। जैसे फाइव सिक्स सेवन आ रहे हैं वहाँ पे फिर रेफर, मुझे भी वही करवा दो। आपका नंबर फाइव आ गया, नंबर फाइव लिख दो, फेस के ऊपर चेंज कर देना, मसला क्या है, ठीक है जी। Trade under payables, trade under payables पचहत्तर और सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया अकाउंट्स पे, अकाउंट पेबल यानी क्रेडिटर्स कितना जी, सेवेंटी फाइव और एक्रूड लाइबिलिटीज, सिर्फ कॉपी पेस्ट चल रहा है और कुछ नहीं। सेवन हमने पहले ही सीख लिया क्लबिंग किसकी करनी है जी, एटी टू। मैं तो कहता हूँ इन पहुंचा दो एटी टू और थर्टी थ्री, एटी टू ये है ना, एटी टू इधर, और थर्टी थ्री क्या था, ये नोट फोर थर्टी थ्री। चलो ये साथ साथ पहुंचते भी जाए ना, ठीक है। अच्छा अच्छा, उसके बाद ट्रायल में किसकी बारी आई पड़ी है जी, कौन पड़ा है? सत्रह क्या है, C T P current tax payable, ये तो फेस पे आता है, सत्रह रुपए, सही है। और क्या बच गया, issued subscribed and paid up capital चार सौ, सरप्लस एक सौ बीस और रिटर्निंग्स पैंसठ। ये क्लोजिंग उठाकर लिख लो, वेरी सिंपल, मुफ्त के नंबर चार सौ, एक सौ बीस और पैंसठ। ट्रायल इज ओवर, रह सिर्फ ये, ओहो ये तो रह ही गया बेचारा, ओ my God. चलो कोई बात नहीं, ओपनिंग दस लिख लो, एडिशन तो कोई नहीं है ना। और अमोर्टाइजेशन कैसे निकली होगी, यही ओपनिंग के ऊपर कितने परसेंट उन्होंने बोला है, दस परसेंट, कितनी आ गई, तो फिर ये बैलेंसिंग, चलो जी ये यहीं पे पूरा हो गया वहाँ, ठीक है, ये भी नोट पूरा हो गया। और ये एट जो है ये भी फेस पर ले जाओ, ये ट्वेंटी नाइन पहुंच गया, नहीं ये भी ले आओ। पूरा ट्रायल पोस्ट हो गया, सारी वर्किंग्स का टोटल आ गया, सिर्फ एक ये रह गया, वो तो सिर्फ लिखना है, चलो वो भी लिख लो। लेकिन मैं पता है क्या चाह रहा हूं, मैं पता है क्या चाह रहा हूं, जरा एक पक्की हो जाए बात। मैं चाह रहा हूं सारा टोटल बैलेंस शीट टैली कर लेंगे, मैं वो नहीं लिखूंगा, फिर बाद में लिख दूंगा, ताकि आपके जहन में ये आए ही ना कि कभी वो किसी टोटल में आता है, इसलिए मैंने वो साइड पे रखा हुआ है, ठीक है। अब आखिरी नोट है, रह गए हैं जो टाइम आपको कहा था उसमें से छः मिनट, तो अगर छः मिनट के ऊपर पाँच सात मिनट लग जाए तो समझ लो कोई बात नहीं है, बस ये बिल्कुल एंड है, ठीक है। थोड़ी हिम्मत करनी है आप,
रिज्यूम कर लेंगे।
क्या अज्यूम कर लोगे?
फिगर।
नहीं वो तो पर्चे में करोगे ना, पर्चे में करोगे वो काम तो। अच्छा जी, यहाँ पे मैं बना लेता हूँ नोट नंबर कौन सा है जी, आप बताओ, आप ही बताओ कौन सा नोट थ्री रखा हुआ है। चलो आप नंबर सीधे कर लें, कोई मसला नहीं। आप नंबर, आपने पता है क्या किया करें, ये मेरा, मेरा मशवरा है, मेरा मशवरा है, आप यहाँ पे N dash N dash N dash N dash कर दिया करें, जो नोट पहले आ जाए उसका नंबर डाल के इसके आगे लिख लिया करें, आप नंबरिंग पहले किए ही ना करें, ठीक है। ये कर लिया तो नोट नंबर थ्री अब आप कह रहे हैं आगे पीछे हो गया बहुत, तरतीब सीधी करना लें, मुझे नहीं, मैं मेरी तसल्ली नहीं हो रही, काट के सही करो। नोट वन सही है, नोट टू सही है, नोट थ्री किसका बना दिया हमने? अकाउंट्स रिसीवेबल का नहीं बनाना, इसको यहां से काट दें, मतलब काट दें, ठीक है। नोट थ्री किसका बना है आपका? कैश, इसको करें काट के थ्री करें करें, मुझे नहीं पता, वैसे ऐसे तरतीब पता है ये, पर पर्चे में परेशानी खाम खा कि ये हो जानी है, सारा कुछ सीख के सारी मेहनत करके एंड पे मैं ऐसे ही बर्बाद। नोट पहले तीसरे नंबर कौन सा बना था ये, इसको नोट थ्री करें, यहां पे नोट थ्री आ गया। उसके बाद कौन सा नोट बन गया चलते चलते, कौन सा नोट बन गया? एडवांसेस, तो एडवांसेस डिपॉजिट प्री पेमेंट को नोट नंबर फोर लगाओ और वहां पे जाके लिखो, काट के लिख दो नोट फोर, वो तो है ही सही, चलो अच्छा हो गया। उसके बाद कौन सा नोट बन रहा है? नोट नंबर फाइव बन गया ट्रेड एंड अदर पेबल्स का, काट तो कोई मसला नहीं, अभी कर लो, ये जिंदगी आसान हो जाए आगे के लिए। ये खाम खा की एक टेंशन मुझे लग रहा था आपको हो रही होनी। नोट नंबर फाइव यहां पर आकर लिखो, ये काट के लिखो इसको फाइव, ऐसे नहीं जाने दूंगा मैं तुम्हें। अच्छा नहीं, टाइम दूसरे का पूरा होना है। ओह पांच मिनट रह गए तेरे, नहीं बल्कि ऊपर हो गए दस मिनट, मोजज़ा। अच्छा मंगवाता हूं। अच्छा जी, अब नोट नंबर कौन सा आ गया? नोट नंबर सिक्स, तरतीब सीधी हो गई, ट्रेड एंड अदर ट्रेड डेट्स लिख लो, ट्रेड डेट्स या अकाउंट रिसीवेबल्स कुछ भी है, खैर है, trade debts, account receivable, account receivable लिखा हुआ लफ्ज वही लिख लो, अकाउंट्स रिसीवेबल, जो बैलेंस शीट में लिखा वही लिख लो। ट्रेड डेट्स लिख लो तब भी कोई मसला नहीं, बैलेंस शीट में वही लिख लेना, कोई मसला नहीं, ठीक है। अब यहां पर आकर नोट नंबर, ये नोट नंबर सिक्स, ठीक है जी। तो आपने अपनी काट काट के सही कर दें इनको। मैं असल में पहले ही कह देता कि इनको, इनको आप नोट डैश नोट डैश कर दें, और जैसे जो आसान, देखो ना पर्चे के अंदर जो डेटर्स वाला नोट मुश्किल लगे, जैसे मुझे मुश्किल लगा, तो आप तो एंड पे लेके जाते रहोगे, तो फिर लाइनें छोड़ने की अलग टेंशन होगी। तो इसलिए तरतीब क्या रखनी है, नोट के आगे जगह खाली छोड़ देनी है, जो सबसे आसान लगे सबसे पहले नोट नंबर वन उस पर लगाओ और नोट वन रेफर करके आगे चलो। कोई तरतीब, एंड वाला नोट नोट वन है, पहले वाला नोट फाइव है, खैर है ये जरा इजी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, अकाउंट रिसीवेबल का नोट तो बड़ा आसान है, लेकिन आपने इसको जो आसान समझा तो अकाउंट रिसीवेबल क्लोजिंग साठ है और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट का क्लोजिंग तीन है। मैं सिर्फ आप लोगों के लिए ना एक, एक छोटा सा काम करने लगा हूं, ऐसे दिल कर रहा है, ऐसे ही नहीं बेटा, ना फजूल में बातें किया करो यार, टाइम ज़ाया करते हो ऐसे ही अपना, और एफर्ट भी, तरले भी मारते हो, शर्मिंदा भी होते हो, लेकिन ल-, लगता है नहीं होते। अच्छा, अकाउंट्स रिसीवेबल मुझे ना किया करें शर्मिंदा, मेरी फ़िलहाल समझ लें जो मजबूरी भी है। Trade debts, trade debts brought down पता नहीं कितने हैं, ट्रेड डेट्स कैरी डाउन कितने हैं, ट्रेड डेट्स कैरी डाउन कितने हैं, सिक्सटी ट्रायल के अंदर, ऐसा ही है। Next provision, provision for bad debts कितना जी, क्लोजिंग है तीस। अच्छा अब मैं अंग-, तीन है, चलो ठीक है, मैं अब अंग्रेजी पढ़ूंगा और इसके नीचे ट्री बनाऊंगा, बस वही ट्री नोट है, उसको सिर्फ लिख देना है, ठीक है। पढ़ें जी point, fifty percent of the accounts receivable were secured. ओहो, सिक्योर्ड से याद आया, इनके साथ आपने क्या लिखना था, गुड। ये एडवांस टू सप्लायर्स के आगे डैश डाल के लिखें गुड, ये भी डिस्क्लोजर देना होता है, कहीं आगे काम आएगा, अभी पढ़ना शुरू कर दी छोटी छोटी बातें। और इधर भी, इधर भी गुड, ਚਵਲਾਂ ਨਾ ਮਾਰੋ, शाम का टाइम। मेरे हाल ते थोड़ा ਜਿਹਾ रहम करो, सवेरे सात बजे तक पढ़ा रहे हैं, अभी दो पाँच सात मिनट में पढ़ा लें तो मुझे इफेक्टिवली, कहीं ख़राब ना हो जाए। नहीं, मैंने पी ली हुई है, मैं तो ब्रेक में पी के आया हूँ, आप भी ब्रेक में पी के आया करें। अच्छा यार प्लीज़, अगर इरेलीवेंट बात करेंगे तो टाइम बढ़ता जाएगा, मुझे तो मसला कोई नहीं है, मेरी तो दिहाड़ी अब ख़त्म हो रही है। अच्छा जी, कल डबल क्लास करनी है एफ ए टू की, चलो सुबह वाली क्लास में बता दूंगा आपको, ठीक है, जो बेस्ट लगेगा आपके लिए, आपके फ्यूचर के लिए, मुझे कोई मसला नहीं है, मुझे किसी तरह से कोई मसला नहीं। अच्छा सुने जी, पढ़ें अब। 50% of the accounts receivable were considered, were secured and considered goods. Secured, security ली हुई है, कहाँ भाग के जाएगा, तो सिक्योर्ड हैं इसलिए वो गुड हैं। इसका मतलब 50%, यार ये बहुत दूर है, इसको इधर ही ले आए, या तुम बहुत दूर हो, इधर आओ ज़रा, फिर उठा के इसको वापस ले आएंगे, इसको उठाकर वापस ले आएंगे, ठीक है। ओके, नाउ इस 60 में से 50% जो है वो कितना बनता है, ये 30 जो है ये सिक्योर्ड है और इसी वजह से गुड भी है, सिक्योर्ड गुड, ठीक हो गया जी। अब बाकी बच गया 50% जो फिर 30 बनता है जो कि अनसिक्योर्ड है। अब ये क्या है, अनसिक्योर्ड। अब अनसिक्योर्ड जो है क्या लाजमी है कि वो बैड है? ये तो कोई बात नहीं, बात समझ आई है? क्या लाजमी है कि वो बैड है? नहीं। जो लोग सिक्योरिटी नहीं रखवाते क्या पक्की बात है कि वो पैसे लेकर भाग ही जाते हैं? ऐसी कोई बात नहीं। अब इस 30 के बारे में सवाल कहता है जो 30 अनसिक्योर्ड कितने हैं, अनसिक्योर्ड कितने हैं, 30, 30, उनका ten, ten percent of the unsecured were considered doubtful. आगे ना जाएं तो इसका मतलब इसमें से भी 90% जो हैं वो क्या हैं, गुड हैं। 90% यानी 27 जो हैं वो गुड हैं, वो अनसिक्योर्ड हैं, वो अनसिक्योर्ड हैं लेकिन गुड हैं। और बाकी का जो 10% हैं जो अनसिक्योर्ड हैं वो क्या हैं, डाउटफुल हैं। बैड तो अभी नहीं हुए, उनको मैं डाउटफुल कहूँगा, डाउटफुल। अच्छा अब मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं, आपका ना ये एक मिनट मैं आपको आपका नोट दिखाता हूँ। सिक्योर्ड गुड, ये देखो, ये जी आपका डेटर्स का नोट है। अब इसको बस आपने क्या करना है, ज़रा सा ऐसे ही स्टेटमेंट फॉर्म में ज़रा सुर्खी पाउडर लगा के आपने प्रेजेंट कर देना है। ये इतनी सी ही बात है, ठीक है। यानी आपने अपने डेटर्स के बारे में इस तरह से प्रेजेंटेशन देनी है। Secured good 30, unsecured good 27 और अनसिक्योर्ड डाउटफुल 3, टोटल 60, टोटल 60। कोई ये ना कहे मुझे कि प्रोविजन इसमें नहीं पड़ी होती, भाई प्रोविजन डेटर्स में ही पड़ी होती है। जब ये 60 का ब्रेकअप दे लेंगे, ये ब्रेकअप दे लेंगे तो माइनस थ्री करके 57 फेस पे ले जाएंगे। ये बात समझ आई? तो इसको ज़रा जल्दी से नोट करो, फिर मैं नोट बनवाऊं। जल्दी करो, एक मिनट लगाओ आप बेटा प्लीज़। अच्छा बेटा हो गया ना, तो जिन्होंने नहीं किया उन्हें कर लेने दो। पता नहीं यार आप लोग क्यों बर्दाश्त का ना इम्तिहान लेते हैं। इधर ही नोट भी बनाएं। नोट नंबर कौन सा चल रहा था जी? नोट 6। क्या नाम दिया था इसको? ट्रेड डेट्स, क्या? Accounts receivable. आपको ये पता नहीं है, आपको इजी लग रहा है। इसी के अंदर बेटा आने वाले दिनों में सब्सिडरीज और एसोसिएट्स और फिर ये नोट की रिक्वायरमेंट है, ये बुनियाद है। अब इसी के अंदर और चीज़ें पड़ेंगी तब जाके डिस्क्लोजर पूरा होगा पर्चे वाला, ठीक है। आप शुगर लगाने आते हैं, अगर तंग होते हैं तो फिर ना आया करें, घर बैठ के पढ़ा करें। अच्छा अब, अब ये 5 मिनट और बनते हैं ना, हैं, इतनी बातें सुनने के बाद और थोड़ा गुस्सा चढ़ा है मुझे, 5 मिनट और। ये डिस्क्लोजर बन चुका है। डिस्क्लोजर क्या है, बहुत सादा रखेंगे हम। Secured, secured good, secured good कितने हैं? 30। फिर अनसिक्योर्ड लेकिन गुड, अनसिक्योर्ड लेकिन गुड कितने? 27। और उसके बाद अनसिक्योर्ड, हाँ डाउटफुल हैं, पता नहीं इनमें से कुछ पैसे ना भी आए, वो कितने हैं जी टोटल? लो जी। अब असल में ना ये फिगर आपने ट्रायल से उठानी होती है। याद रखने वाली बात क्या है, ये 60 हमने ट्रायल से उठाना होता है पेपर के अंदर। जब ये 60 कहां से उठाएंगे? ट्रायल से, ठीक है। ये ट्रायल से जो 60 उठाया है इसको सिर्फ तोड़ के दिखाया है। इस 60 में से 30 सिक्योर्ड भी हैं, गुड ही हैं जाहिर है। बाकी के जो हैं 27 वो सिक्योर्ड तो नहीं हैं पर गुड हैं।
और इसी साठ में तीन ऐसे हैं जिन पे हमें डाउट है। तो ये तीस, ये साठ वाली फिगर कहां से उठाई हमने? ट्रायल से। अब इसी ट्रायल वाली साठ की फिगर में से ट्रायल वाली तीन की फिगर माइनस करके फिफ्टी सेवन के नेट डेटर्स बैलेंस शीट के फेस पे शो करें, जैसे जिंदगी में सारी जिंदगी में करते आए हैं आज तक, closing debtors less closing provision, ठीक है ना। तो ये हमने सिर्फ क्या किया है, ये तो हमने सिर्फ अपने डेटर्स का साठ का ब्रेकअप दिखाया है, सिक्योर्ड, अनसिक्योर्ड। सिक्योर्ड तो गुड ही होते हैं, अनसिक्योर्ड में कितने गुड, ये तो डाउटफुल नॉर्मली हो नहीं सकते, इनकी सिक्योरिटी हमारे पास पड़ी है, भागेंगे तो बेच के पैसे पूरे कर लेंगे। तो सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड, एक ये बाइफर्केशन बतानी होती है, कंपनी एक्ट कहता है। दूसरा, आपने अनसिक्योर्ड के अंदर जो गुड हैं और जो डाउटफुल हैं, ब्रेकअप दिया है साठ का ट्रायल वाली फिगर, इसमें से आपने लेस करना है प्रोविजन को, कितनी है? तीन। ये प्रोविजन भी कहां से उठाई आपने? ट्रायल से, और फिफ्टी सेवन, ये फिफ्टी सेवन चला जाएगा फेस पे। लेकिन एक छोटी सी बात रह गई बस, और वो क्या है, आपको इस प्रोविजन का लेजर भी बैलेंस करके देख लेना चाहिए, अगर एक लाइन आगे लिखी हुई है तो। क्या लिखा हुआ है इससे आगे, इसमें पूरी नहीं हुई। क्या कहता है? कहता है bad debt expense for the year amounted to one million, an amount of one point four million was written off during the year. तो बैड डेट एक्सपेंस वन है और, अ, बैड डेट रिटन ऑफ कितना है? वन पॉइंट फोर। अब आप बेटा I S twelve कर आए हैं, अब तो आपको इसमें कोई मसला होना ही नहीं चाहिए, ये प्रैक्टिस हम कर चुके हैं। बैड डेट रिटर्न ऑफ इस तरफ आता था, कितना है? One point four. Bad debt expense जो कि पी एन एल वाली फिगर होती थी वो कितनी है? तो ये ब्रॉड डाउन बैलेंसिंग आ सकता है, कितना?
Three point
असल में ये मूवमेंट दिखानी होती है, ऐसे तो मैं मुनासिब नहीं समझता, कोई ज़रूरत नहीं है आपको, इतना ग्रिप तो आपकी होनी चाहिए कि आप प्रोविजन की मूवमेंट ये खुद बना लें, लेकिन अगर ना बना सकें तो ये है आपके सामने लेजर। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले फर्नीचर पहला पहला बैलेंसिंग बना के दिखाया था, बिल्कुल ऐसे ही ये भी शो करना है। तो यहाँ पर आपने नोट नंबर सिक्स पॉइंट वन के अंदर मूवमेंट इन प्रोविजन दिखानी होगी। बस अब सवाल ख़त्म हो गया, अल्लाह अल्लाह करके। मूवमेंट इन प्रोविजन, क्या मूवमेंट जी? ओपनिंग कितनी थी, ड्यूरिंग द ईयर एक्सपेंस में कितनी गई, राइट ऑफ कितना किया, क्लोजिंग कितना है। तो एक मिनट देख लें ज़रा, लेजर से नहीं नकल करनी, इधर देखें, ओपनिंग में ऐड हुआ करता है बैड डेट एक्सपेंस, लेस हुआ करता है बैड डेट रिटर्न ऑफ, और आंसर होता है क्लोजिंग। अब मैं कहता हूं लेजर ना बनाओ, कोशिश करो डायरेक्ट करने की। तो क्लोजिंग प्रोविजन है तीन, सवाल वाले कह रहे हैं 1.4 राइट ऑफ हुए, वन एक्सपेंस में गए, तो बैलेंसिंग 3.4। ये इस तरह से बनाओ तो बेहतर है, ना कि लेजर बनाओ। बाकी जो चाहे नोट करना तो वो भी कर ले। नोट नंबर सिक्स और 6.1 ये है, लेकिन 6.1 ने कहीं नहीं जाना, वो सिर्फ प्रोविजन की मूवमेंट है। तो आपकी बैलेंस शीट के अंदर क्या जा चुका है, 57। जी टोटल कर दो मुझे,
Five
588 टोटल कर दो, 221 एसेट साइड का टोटल कर दो 809।
Eight zero nine.
Equity capital and reserves का टोटल कितना है, 585। करंट लाइबिलिटीज का टोटल भी कर दें 180। अच्छा जगह ना बचे, टाइम ना हो तो ये सब टोटल ना करना, ग्रैंड टोटल कर देना बस जी।
Eight zero
809, आमने सामने तो हो कम अज कम। तो ये आपकी एसेट साइड और liability side, equity and liabilities. ठीक है जी, चलें।
और
अब आ, हाँ वो तो रह ही गया, वो तो रह ही गया। देखो अब बैलेंस शीट टैली हो गई है, लेकिन एक लाइन आपकी अभी भी रह गई है सवाल में, और वो थी ऑथोराइज्ड शेयर कैपिटल की। तो बस भाई ऑथोराइज्ड शेयर कैपिटल सिर्फ आपने 500 मिलियन यहाँ पे प्रेजेंट करना है। ये देखो सारी बैलेंस शीट टैली है, यहाँ पे लिख दो 500 रुपीज इन मिलियन चल रहा है सवाल। ठीक है जी भाई, अब एक आपने जूम आउट करके इस तरह से पिक्चर देनी है इनको कि ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आए। दूसरा मैं कोशिश करता हूँ तब तक आप दो पाँच सात सेकंड उधर रखें, मैं यहाँ से नोट्स को ज़रा सीधा पतरा कर लेता हूँ। तो वर्किंग्स तो हैं ही हैं, नोट्स इधर आ जाएं, ये नोट उठा के ले आते हैं इधर, वर्किंग्स बाद में मैं फिर इनको इकट्ठी तस्वीर बनवा देता हूँ। ठीक है, तो जिसने जाना है जी जाए। हो गया जी, वो रोक दिया उधर, अब इधर ले आए। एक मिनट, ये जनाब नोट नंबर सिक्स फाइव जो बच गए थे, ये नोट्स उधर से जो बचे हुए हैं वो इधर आ गए। एक इसकी पिक्चर इन्हें दे दें।
और उसके बाद कुछ अदद वर्किंग्स हैं, ये अब बच्चे यहाँ से वर्किंग्स की पिक्चर भी बना लें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।